पहला स्टॉक कौन सा, पहला सवाल कौन सा अमित जी के लिए?
इंड, indus tower में
कितने स्टॉक्स हैं, किस भाव पे मैम?
एक सौ अट्ठाईस है, वन ट्वेंटी एट और एक
128 शेयर्स हैं 169 रुपीस पे, है ना?
हाँ, वन वन वन, हाँ, वन।
ये लड़के ने चुना था स्टॉक क्या?
नहीं, मेरे को अच्छा लगा, उससे मैं थोड़ा रायता दिया, फिर चालू किया।
अरे यार आप तो एकदम सही चुन ली। अच्छा क्यों लगा था? ऐसे ही अच्छा लगा इसलिए कि कोई रीजन, कुछ था कारण?
नहीं, मेरे को भी थोड़ा आगे बढ़ने का था ना, हाउस वाइफ हूँ, फिर भी मेरे को इच्छा लगा।
नहीं नहीं नहीं, वो ठीक है, मैं कह रहा हूँ वो तो अच्छा आइडिया है, बहुत अच्छी बात है। indus tower क्या अच्छा लगा था आपको, क्यों लिया था?
उन, उसमें मुनाफा थोड़ा अच्छा लगा मेरे को।
भाई जो भी लगा गजब लगा, जहां से चलना शुरू हुआ वहीं खरीदा था अमित जी, डबल से ज्यादा हो चुका है मामला, मजेदार हो गया एकदम।
हाँ हाँ हाँ।
साढ़े तीन सौ पे बैठा हुआ स्टॉक है, क्या करना चाहिए अमित जी?
मेरे को लॉन्ग।
क्वांटिटी भी बढ़िया है, 128 शेयर्स। यहाँ पे थोड़ा बहुत मुनाफा बांध दूं या अभी मोमेंटम और है राइट करूं, क्या करोगे आप?
आशीष जी, स्ट्रक्चर काफी स्ट्रांग है, लेकिन ये बात भी सही है कि मार्च और अप्रैल में ये दो महीनों में स्टॉक लगभग 260 के लेवल से ऑलमोस्ट अभी 351 के लेवल पे आ गया। एक वन साइडेड पैराबोलिक राइज हुआ है। कितना भी स्ट्रॉन्ग ट्रेंड हो, पुल बैक जरूर आते हैं स्टॉक्स में। तो मेरी राय ये है कि एटलीस्ट 50% मुनाफा तो यहाँ पे आपको मानना चाहिए मैम। स्टॉक ऑलमोस्ट अपने 52 वीक हाई और एक रेजिस्टेंस जोन पे यहाँ से अगर ब्रेकआउट होगा तो ऊपर जरूर जाएगा, लेकिन यहाँ पे 50% प्रॉफिट जरूर मानना चाहिए पोजीशन में। बैलेंस पोजीशन को आप ट्रेल करें क्योंकि मोमेंटम इसमें है। एक 335 का पोजिशनल स्टॉप लॉस लगा के बैलेंस पोजीशन को होल्ड करें और मोमेंटम को राइड करें।
अन्नपूर्णा मैम, जो भी लगा था आपको गजब लगा था, बहुत बढ़िया मुनाफा हो रहा है। अब उस मुना-, अगर मुनाफा घर नहीं आया तो क्या मुनाफा? तो आधे 125 के आधे मतलब 60 65 70 शेयर्स बांध लो मुनाफा, बचे हुए स्टॉक्स को होल्ड करो तो पैसा भी घर आ जाएगा बढ़िया, पूरा आपके लगाई लागत बाहर आ जाएगी और फ्री पैसे से मतलब प्रॉफिट से आप बाकी स्टॉक को राइट करोगे, उस पर 335 का स्टॉप लॉस लगा लेना। लौटता हूं आपके पास, ग्वालियर जा रहा हूं भावना त्रिपाठी जी के पास। Bhavna ma'am hi, good afternoon. Bhavna ma'am क्या करते हो ग्वालियर में आप?
सर मैं हाउसवाइफ हूँ, शिवपुरी ग्वालियर के पास शिवपुरी है, वहाँ रहते हैं हम लोग।
हाँ अच्छा भावना मैम, पहला सवाल कौन सा?
सर मेरे पास जियो Finance के 200 शेयर हैं और रेट थी 225 और 5 साल के लिए होल्डिंग किया है हमने।
तो फिर आपने सोच ही रखा तो अमित जी से क्या पूछूं? ये पूछूं सही आइडिया है क्या, सही कॉल लिया क्या, ऐसा पूछूं?
सर आपसे भी हाँ सर ये बता दीजिए आप क्या करना है आगे।
अमित जी भाई बढ़िया खरीद है 225 पे, 150 रुपए गेन हो रहा है, मन बनाया हुआ है 5 साल के लिए रखेंगे, थोड़ा बहुत आप हामी भर दो तो भरोसा बढ़ जाएगा। और
जी आशीष जी
रखना ही नहीं रखना सीरियसली। अब इसकी चार्ट वार्ट तो बहुत पुरानी मिलेगी नहीं आपको, फिर भी जो अवेलेबल डेटा है उसको देख के क्या लग रहा है?
जी हाँ जी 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 बिल्कुल सही कहा आपने, डेटा काफी कम है, लेकिन चार्ट्स में हायर है, हाई लोज बन रहे हैं, ट्रेंड इंटैक्ट है, तो मैं यहाँ पे और एकदम मैच्योर ट्रेंड है, अभी ट्रेंड यहाँ पे स्टार्ट हुआ तो मैं प्रॉफिट बुकिंग की सलाह नहीं दूंगा। मुझे लगता है यहाँ थोड़ा मोमेंटम बना रहेगा, चार सौ सवा चार सौ के लेवल्स देख सकते हैं, लेकिन जो पोजीशन है उसके प्रॉफिट को प्रोटेक्ट करने के लिए आप 360 का स्टॉप लॉस लगा के पोजीशन में बने रहें।
इसे Pooja Singh ji, Pooja ma'am good afternoon. Pooja ma'am, आपको कितना टाइम हो गया Stock Market में?
Sir five to six years हो गए।
And how is the journey been, कैसा रहा सफर?
सर आ रहा है, प्रॉफिट हो रहा है।
बस तो फिर बढ़िया ही हुआ है। पूजा मैम, पहला सवाल अमित जी के लिए।
सर इंडोटेक में, में लिया है at the rate of 934। तो मैं ये जानना चाह रही हूँ कि इसको होल्ड करना चाहिए, एग्जिट करना चाहिए या फिर कुछ और शेयर्स इसमें ऐड कर सकती हूँ। अगर ऐड करने हैं तो किस लेवल पे करने चाहिए?
आज सब गाड़ी कमाई के साथ बैठे हुए हैं। इंडोटेक डबल हो चुका है भाई अमित जी। अभी ये 10 स्टॉक्स हैं, क्या करना चाहिए? मुनाफा बांधें, होल्ड करें और खरीद लें, जैसा आप कहोगे वैसा करेंगे।
जी आशीष जी, अगर इसका चार्ट देखें तो बहुत कम वॉल्यूम पे ये सर्किट टू सर्किट लगाया है इसने और रिसेंटली एक पैराबोलिक राइज इसमें आया है। थोड़ा सा ये स्टॉक मैं कब ट्रैक करता हूँ क्योंकि इसमें स्टेप मूवमेंट है, लेकिन आप अच्छे खासे प्रॉफिट में हो मैडम, तो मेरे हिसाब से एक बार प्रॉफिट बुक करना चाहिए यहाँ पे, बिकॉज स्टॉक ऑलमोस्ट अगर आप देखें अप्रैल के महीने में हजार रुपए था, ऑलमोस्ट 1878 रुपीज आ गया है, तो आइदर आप प्रॉफिट बुक कर लें और अगर आप थोड़ा फिर वेट करना चाहते हैं तो 1800 के स्टॉप लॉस के साथ बने रहें।
मूवमेंट मतलब सर्किट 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 खुला, फिर सर्किट सर्किट सर्किट, ऐसा स्टेप बनते जा रहे हैं।
जी जी
हाँ, इन सब से थोड़ा सा बच के रहना चाहिए, ठीक बात, लेकिन अभी तो बढ़िया मुनाफा हो रहा है। क्विकली एक एक सवाल लेता हूँ, समय खत्म हो रहा है। अन्नपूर्णा मैम जल्दी से अगला सवाल।
जी जी, टाटा स्टील है। दूसरा, दूसरा मेरा टाटा स्टील में लिया मैंने 181 और
181 शेयर्स हैं, लड़का साथ में बैठा हुआ है आपके, 111, 112, उसने बड़े अच्छे स्टॉक खरीद रखे हैं भाई।
हाँ, एक सौ, हाँ, एक सौ एक सौ ग्यारह में
112 वाला छप्पन रुपए गेंस है, बढ़िया मोमेंटम में पकड़ा, एकदम नामचीन ट्रेडर है एकदम आपका लड़का तो।
लॉन्ग टर्म के लिए रखना, रखना चाहती हूँ। अब
हाँ, मैं अमित जी छप्पन रुपए गेन हो रहा है, रख लें क्या? हालांकि ये मोमेंटम वाली कहानी है, फंडामेंटल वाली कहानी है नहीं, मोमेंटम इंटैक्ट है, क्या करना चाहिए, रख लूं?
जी जी, यहाँ पे भी सलाह ये है कि अच्छे खासे प्रॉफिट में 50% में मुनाफा मान लें, लेकिन बाकी में जरूर होल्ड करें क्योंकि सेक्टर में भी ब्रेकआउट है, स्टॉक में भी ब्रेकआउट है। बैलेंस 50% पोजीशन का अपना 158 का स्टॉप लॉस रखें और उसे राइड करें।
भावना मैम, जियो फाइनेंस के बाद अगला स्टॉक।
सर 50 शेयर वेदांता के हैं और रेट थी 241, तो अब आगे क्या करना है सर?
हम्म, अरे वाह यार, क्या करना है, मस्त मुनाफा एंजॉय करने का है। डेढ़ सौ रुपए गेन हो रहा है अमित जी, वेदांता में क्या करा जाए?
जी, चार्ट में कहीं भी वीकनेस नहीं है, चार्ट बहुत स्ट्रांग है, लेकिन जैसे कि मैंने कहा कि कितना भी स्ट्रांग ट्रेंड हो पुल बैक जरूर आते हैं, तो पोजीशन जितनी भी थोड़ा बहुत 50% में मुनाफा जरूर बांधें, क्योंकि मुनाफा जैसा आशीष जी ने कहा थोड़ा घर भी आना चाहिए तभी फायदा होता है और हिम्मत बढ़ती है। और बैलेंस पोजीशन में मैडम आप तीन सौ पचहत्तर रुपए का स्टॉप लॉस लगा के बनाए रहें और मोमेंटम को राइड करें।
पूजा मैम, अगला सवाल।
तो GMR infra at the rate of eighty seven rupees and forty paisa,
172 shares
या 172 शेयर्स।
GMR infra Amit ji साठ इनकी बाइंग के आसपास खड़ा हुआ है।
जी, लास्ट सेशन में हमने यहाँ पे एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल ब्रेकआउट देखा और काचे, काफी अच्छे खासे वॉल्यूम्स थे। आज थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग जरूर हुई है स्टॉक में, वॉल्यूम्स लेकिन कम है, तो बने रहे पोजीशन में, लेकिन ब्रेकआउट इसका लगभग 85 के लेवल पे आया था, तो 85 के स्टॉप लॉस के साथ बने रहना चाहिए स्टॉक में।
अच्छा, इस बीच एक चीज भूल गया था मैं, L N T, sorry Jio financial से याद आया, इस चैनल के जो प्रमोटर्स हैं और जियो फाइनेंशियल के प्रमोटर्स सेम हैं, तो आप लोग किसी इंडिपेंडेंट फाइनेंशियल एडवाइजर से भी प्लीज कंसल्ट कर लीजिएगा इस नोट पर। अच्छा अमित जी, जाने से पहले कुछ पिक पिक दे जाओ तो हम सबका भला हो जाएगा।
जी आशीष जी, मेरे रडार पे सुबह से आईसीआईसीआई बैंक का थोड़ा सा भाग जरूर गया है, लेकिन ब्रेकआउट आज ही हो रहा है। थोड़ा सा अगर डिप मिले 1135-40 के लेवल पे मिले तो इसे जरूर थोड़ा सा एक्यूमुलेट करें, पोजिशनली भी अच्छा लग रहा है। 1110 का स्टॉप लॉस रखेंगे और मुझे 1180 से लेके 1200 तक के टारगेट्स आईसीआईसीआई बैंक में लगते हैं। और वाइडर मार्केट से जो स्टॉक मुझे पसंद आ रहा है दैट इज आईआरएफसी। आईआरएफसी का स्ट्रक्चर काफी पॉजिटिव है, यहाँ पे वॉल्यूम और स्ट्रक्चर सपोर्ट है, 160 के भाव में ट्रेड कर रहा है, लेकिन मैं मुझे लगता है एक डिप जरूर मिलेगा, 155, 157 के लेवल में इसे एक्यूमुलेट करें, 150 का स्टॉप लॉस रखें और टारगेट्स 170 से 175 रुपए तक के रहेंगे आईआरएफसी में।
अरे वाह, आईसीआईसीआई बैंक कहीं भी थोड़ा सा भी ठंडा पड़े तो खरीद लीजिए और ऊपर से आईआरएफसी खरीदिए। आईसीआईसीआई बैंक की बातचीत हुई तो निफ्टी बैंक अपने शिखर से महज 40-42 पॉइंट दूर इस समय। गजब का मूव आज के सेशन में, वो अच्छा बना दिया। सास बहू सेंसेक्स हटा के एसबीएस पिक्स वापस कर दिया डायरेक्टर साहब ने। दिखाओ डायरेक्टर जो आपने ऐसे ऐसे छोड़ रहे थे बार बार, ये है, बढ़िया लग रहा है। ठीक है, अन्नपूर्णा मैम, भावना ma'am, Pooja ji, thank you so much जुड़ने के लिए। अमित जी, ब्यूटीफुली सारी क्वेरी सॉल्व करने के लिए आपका धन्यवाद। एल एन टी फाइनेंस का मैनेजमेंट इंतजार कर रहा है। क्विकली छोटे से ब्रेक के उस पार मैनेजमेंट से चर्चा। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। एल एन टी फाइनेंस होल्डिंग का स्टॉक दिखाता हूं, अपने नंबर्स पे रिएक्ट करता हुआ। हालांकि पीएनएल जो आया था वो एक्सपेक्टेशन तो थोड़ा ठंडा था, इंटरनल्स भी कमजोर से हैं, कमजोर नहीं है मतलब डिसबर्समेंट साढ़े तीन percent Q on Q, AUM से साढ़े चार परसेंट क्यू ऑन क्यू का जंप है, पर मेरे लिए हाईलाइट है एनआईएम्स 9.14% पे अब तक के ऑल टाइम हाईज पे। शुरुआत सुस्त हुई थी स्टॉक की, लेकिन आज बैंक फाइनेंशियल्स का दिन है। एल एन टी फाइनेंस देखिए इस समय क्या बढ़िया मूव बनाता हुआ। रिजल्ट्स में बात करने के लिए एल एन टी फाइनेंस के एमडी और सीईओ सुदीप्त रॉय आपको आपकी स्क्रीन पर नजर आएंगे। रॉय साहब, गुड आफ्टरनून और कॉन्ग्रेचुलेशंस बढ़िया नंबर्स के लिए। Stock market eventually thumbs up ही दे रहा है उन नंबर्स को। अच्छा एफ वाई ट्वेंटी फोर यानी कि बीते फाइनेंशियल ईयर में cost of fund largely stable रहे थे, पर यहां से नियर फ्यूचर में या इवन एफ वाई ट्वेंटी फाइव में कैसे पैन आउट होते हुए नजर आ रहे हैं आपको?
देखिए, कॉस्ट ऑफ फंड्स का जो हमारी स्टेबल रही है, इसका दो कारण है। पहले है कि जो जब हमारी ट्रेजरी टीम जब कॉस्ट ऑफ फंड्स काफ़ी लो थे कोविड के कोविड के बाद, तब जितना हमारी जो लॉन्ग पोर्टफोलियोज है उसमें हमने लॉन्ग रेट लॉक्स किया है। ट्रांच ट्रा, जो ट्रांचेस हम थोड़ा बोरोइंग ट्रांचेस जो हम उठाए थे उसमें हमने लॉन्ग टेनर की रेट लॉक इन किया था, तो उसमें उसके कारण हमको थोड़ा स्टेबिलिटी मिला है कॉस्ट ऑफ फंड्स में। प्लस आपको पता होगा कि हम ट्रैक्टर Finance में as well as micro loans में जो पीएसएल पीएसएल में आता है, तो हमने पीएसएल बोरोइंग्स पे फोकस किया, ईसीबी में ईसी ईसीबी में फोकस किया है, specially you know special you know social sector lending में जो हम जो uh, uh, जो फंड्स डिप्लॉय करते हैं उसमें हमने ईसीबी के कारण भी हमने 250 मिलियन 250 मिलियन डॉलर्स हमने रेस किया है। इसी के कारण ये जो तीन है, पहले हमने तो रॉन्ग लॉन्ग ट्रांच हमने लॉक इन किया at a lower rate, you know हमने पीएसएल बोरोइंग पे फोकस किया और हमने ईसीबी ईसीबी को रेस किया है। इसके कारण हमारा कॉस्ट ऑफ फंड्स का ट्रेजेक्टरी काफ़ी स्टेबल रहा है।
अच्छा ओके रॉय साहब, रॉय साहब, मेरे पास टाइम कम है, लेकिन एफ वाई ट्वेंटी फोर जो था ये लास्ट फाइनेंशियल ईयर इंडस्ट्री के लिए और इवन एल एंड टी Finance आपकी कंपनी के लिए बढ़िया रहा। क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो आप? क्या सिमिलर पेस पे एफ वाई ट्वेंटी फाइव भी नजर आ रहा है? इस तरह से ही ग्रोथ ट्रेजेक्टरी एफ वाई ट्वेंटी फाइव में भी कंटिन्यू होती हुई नजर आएगी? आप लोग एफ वाई ट्वेंटी फाइव की क्रिस्टल बॉल गेजिंग कैसे कर रहे हो, कैसा रहेगा ये साल?
देखिए, जो इसमें दो चीज़ है। पहले तो आप अगर हम, हम आप हमारा बुक कंपोजिशन देखेंगे, हमारा डिसबर्समेंट कंपोजिशन देखेंगे, इसमें दो ट्रांच दो दो पार्ट्स है। आ, हम अर्बन में भी है, हम रूरल में भी है। अभी ऑलमोस्ट डिसबर्समेंट्स अगर आप ट्रेजेक्टरी देखेंगे तो हमने ऑलमोस्ट फिफ्टी फिफ्टी हो चुके हैं, fifty percent urban, fifty percent rural. अभी रूरल का जो ग्रोथ है ये मानसून पे डिपेंडेंट है। लास्ट ईयर मानसून का काफ़ी फेलियर हुआ है, काफ़ी पैची रेनफॉल डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है, स्पेशली वेस्टर्न और southern parts of the country में। तो इसके कारण हमारी जो फार्म इक्विपमेंट Finance बिजनेस है वो रेंज बाउंड रही है, उसमें ज़्यादा ग्रोथ नहीं है लास्ट ईयर। इस साल अभी तक प्रोजेक्शन है कि मानसून नॉर्मल होंगे, और अगर मानसून नॉर्मल होंगे तो हमारा सर उम्मीद है कि हमारा जो फार्म बिजनेस है जो लास्ट ईयर स्लगिश रहा है वो फार्म बिजनेस में काफ़ी बढ़ोतरी आएगी।
हाँ हाँ, अच्छा नहीं, उम्मीद तो हम सब कर रहे हैं भाई, इतनी गर्मी पड़ रही है, अभी तो समर सामने खड़े हैं, होपिंग इस बार मानसून उतने ही बढ़िया देखने को मिलेंगे। रॉय साहब थैंक यू सो मच जुड़ने के लिए। सास बहू और सेंसेक्स पे इतना ही, ब्रेक ब्रेक के उस पार सीएनबीसी आवाज पे न्यूज कवरेज कंटिन्यू करेगा। नमस्कार।
बता दें कि MoneyControl पर दिए गए विचार Experts के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को MoneyControl की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।